हालो इवरिवान, वेलकम टू माई चैनल, सो गाइज आज की वीडियो में मैं शेयर करूँगी ये टुलिप पैंट की कटिंग स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाई स्टेप सो गाइज वीडियो को अच्छे से समझने के लिए एंट तक जरूर देखें कहीं भी स्केप ना करें एंट वीडियो के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल है कुछ पूछना चाते हैं तो कमेंट बाक्स में जरूर पूछे मैं डेफिनल्टी रिप्लाइ करूँगी इसी के साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि इस चैनल पर हमेशा इस तरह की वीडियो पोस्ट होती रहती हैं अब बात करते हैं शलवार की तो देखिए ये शलवार का जो मेजरमेंट है कुछ इस तरह से रहेगा लैंथ हीप और वेस्ट ये तीन मेजरमेंट से हमारी शलवार रेडि हो जाएगी और ये शलवार बनाने के लिए हमें कम से कम दो मीटर फैब्रिक की ज़रूत पड़ेगी तो मैंने दो मीटर बटर क्रेप फैब्रिक लिया है फैब्रिक आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं इसके बाद हमने यहाँ पर लैस ली है तो यह लैस कम से कम हमें तीन मीटर लेनी है तो मैंने यह कॉटन लैस ली है यह देख सकते आप यह तीन मीटर कॉटन लैस है इसके बाद कमर के हिसाब से हमने लास्टिक लेनी है तो लास्टिक की जो लंबाई है वो मैं 28 इंच ली है औ ही शेप देते हुए हमने कौन शेप में कपड़े को फोल्ड करना है, ऊपर से हमने लगबग 2 इंच या 3 इंच छोड़ना है, इस तरह से, यहां से मैंने 3 इंच कम रखा है ऊपर वाली लेयर, और नीचे वाली लेयर आप देख सकते हैं, यह यहां तक है तो कुछ इस तरह से हमें फैबरिक को फोल्ड करना है यानि जैसे आइस क्रीम का कौन होता है उसी शेप में हमने फैबरिक को फोल्ड करना है फोल्ड करने के बाद यहां से जो मेरे फैबरिक का आरज है यानि चोड़ाई है वो 24 इंच आया है और यहां से मैंने 3 इंच चोड़ा है जहां से हम अपना क्रॉच की चोड़ाई लेंगे इसके बाद हम अपनी शलवार की लेंगे तो नीचे कॉर्नर से इंच टेप रखेंगे और उपर जहां भी हमें अपनी शलवार की लेंच चाहिए उससे एक इंच कम लेंगे क्योंकि टुलिफ शलवार लैंथ में थोड़ी सी कम होती है अगर हम नॉर्मल शलवार की लंबाई लेंगे तो पीछे की तरफ से यानि एंकल की तरफ से जोल आएगा सिल्वर टेपड़ेंगी स्ट्रेट नहीं रहेगी तो मैं एक इंच कम पर ये शलवार रेड़ी रखूंगी तो मैंने 37 इंच पर इसका माग क्या है नॉर्मली मेरी शलवार की लेंथ 38 इंच होती है इसके बाद यहां से क्रॉच की विट लेंगे तो क्रॉच की विट मैं 0,5 इंच ले रही हूँ क्योंकि मैंने इसको 3 इंच कम किया था आदा इंच ये मार्जन में जाएगा अब क्रॉच की ले लेंगे तो मैं 13 इंच ले रही हूँ और नीचे से भी हम 0,5 इंच की चोड़ाई लेंगे तो क्रॉच की चोड़ाई मैंने 0,5 इंच ली है अब इसमें ये एक box बना लेंगे और इस box में हम अपने crotch की shape दे देंगे तो ये shape हलके से देते हुई यानि ज़्यादा गहराई नहीं करनी हलकी सी curve देते हुई हमने mark करना है अब देखें नीचे corner की तरफ हम लगबग 1.5 से 2 इंच का एक mark करेंगे आप चाहें तो 1.5 पर भी कर सकते हैं बट मैं यहां 2 इंच की length पर एक mark करूँगी और ये mark हम सीधा कर देंगे तो ये mark जो हमने सीधा किया है इसी पर हमने इसकी cutting करनी है यानि सीधा हमने 2 इंच की length पर इसको cut कर लेना है अब हमने इंच टेप को दोबारा से नीचे corner पर रखना है और जो हमारी शलवार की length है उस length को follow करते हुए हमने गोलाई में mark करना है तो नीचे से इंच टेप को नहीं घुमाना उपर से हम इंच टेप को आगे की तरफ लाते हुए पहले dot dot करके marking कर लेंगे उसके बाद ये सभी mark को हम मिला लेंगे तो देखे इस तरह से हमने कौन shape में ही marking की है यानि गोलाई देते हुए इस तरह से अब आप चाहें तो थोड़ी बहुत शलवार की लंबाई बढ़ाना चाहते हैं आदा इंच बढ़ा सकते हैं तो देखे मैं आदा इंच छोड़ते हुए उपर से कट कर रही हूँ तो पहले उपर से गोलाई में हमने कट कर लेना है इसके बाद जो नीचे हमने 2 इंच का straight mark किया है उसको कट कर लेंगे तो इसको सीधा कट कर लेना है और अब हम अपना क्रॉच भी कट कर लेंगे अब देखे शलवार कट करने के बाद ये आगी की तरफ जो हमारा फैबरिक बचा है इसमें से हम अपनी बैल्ट कट कर लेंगे इसके बाद नीचे जो हमारी मोरी है इसकी यहाँ पर 4 लेयर है इन चारो लेवर को पहले open कर लेंगे इस तरह से और इनको अब हमने आगी की तरफ से मिला कर रखना है यानि open कर लेना है इस तरह से इसके बाद खुली वाली साइड से हम लगबग पास से 6 इंच पर एक mark कर लेंगे तो यहां से उपर की तरफ हमने एक mark करना है साड़े पास इंच पर अब इस mark को हमने नीचे की तरफ हलकी सी गोलाई देते हुए मिलाना है फोल्ड वाली साइड तक और इसके अब कटिंग कर लेंगे तो गैस यह मैंने गोलाई शेप में दिया है इसके बाद अब हमने इसका साइड का सेंटर का नौजज लगाने है जो फोल्ड वाली साइड है यह हमारे सेंटर के नौजज जरूर आएंगे इसी से हमारे बेल्ट अटेच करने में हल्प मिलेगी तो इस तरह से हमारी शलवार की कटिंग हो चुकी है आप मोरी को अपने हिसाब से इस तरह से गोलाए में भी रख सकते हैं और तीकोना शेप में भी रख सकते हैं अब हमने इसकी स्टीचिंग करनी है तो पहले इसको ओपन कर लेंगे ओपन करने के बाद यह भी डबल फोल्ड है अब हमने इसका क्रॉस हिलना है तो क्रॉस से आदा इंच का दबाव लेते हुए यहाँ पर मैं मार्क कर रही हूँ तो जैसे जैसे हम मार्क कर रहे हैं उसी तरह से एक सिलाई लगानी होगी तो यहाँ पर सिलाई कर लीनी है इसके बाद जो इसकी दोनों लेयर हैं वो रॉंग साइड में ही क्वाटर इंच डबल फोल्ड कर लेंगे इस तरह से तो जैसे हमने क्रॉच इसका स्टिच किया उसी के साइड में यह फोल्ड होगा उपर वाला पार्ट और नीचे वाला पार्ट नीचे वाले की तरह फोल्ड होगा इस तरह से तो ये सब fold करने के बाद ही देख सकते हैं आप cross हमने stitch कर लिया है और नीचे से भी इसको fold कर लिया है अब हम इसको open कर लेंगे तो देखिए इस तरह से बड़ा वाला part मैंने open किया और इसको सीधा कर लिया अब इसकी wrong side अंदर की तरफ चली गई है और right side बाहर की तरफ और इसका छोटा वाला part था वो front में एक साथ इस तरह से आएगा दोनों की crouch को आमने सामने रखेंगे और ये center का notch जहां हमने लगाया था यहां finger रखते हुए इसको आगे की तरफ overlap करना है और इसी तरह से अब इसको भी overlap कर देंगे और जो इसके किनारे हैं ये crouch के बिलकुल बराबर लग कर आएंगे इस तरह से अब देखिए अगर आप heavy size हैं जादा आपको घेर कम लग रहा है तो घेर आप इस तरह से और बढ़ा सकते हैं अगर आप इसको थोड़ा सा दूर करेंगे तो घेर उपर से बढ़ जाएगा इस तरह से और घेर बढ़ने के बाद हमारी यहां पर कुछ इस तरह से छुट छुटी प्लेट्स आएंगे इसके बाद देखे हमने इस पर लैस लगानी है तो लैस कैसे लगानी है वो देख लेते हैं पहले हमने जो उपर की तरफ ओवर लैप हुआ है यहां से लैस लगाना है स्टार्ट करना है तो इस लैस को किनारे किनारे लगाते हुए हम नीचे की तरफ जाएंगे और जो हमारा छोटा वाला पार्ट है जो अंदर की तरफ आया है यहां से हमने मोरी की तरफ घुमाते हुए इस साइड में लेस लेनी है और इस लेस को यहां तक हमने लगाना है यहां तक तो दोनों पार्ट में हमने इस लैस को बिल्कुल इसी तरह से लगा लेना है उपर से स्टार्ट करेंगे और यहां तक एंट करेंगे अब देखिए यह हमने लैस जो लगाई है वो मैं आपको दिखा देती हूँ यहां से हमने उपर से स्टार्ट की है और जो छोटा वाला पार्ट था जो अंदर की तरफ गया है इसको मैंने लगबग नीचे से 8 इंच की लैंट पर लाकर खतम कर दिया है यहां तक क्योंकि यह ओवर लैप लगबग 6 इंच पर होगा तो इस तरह से यह हमारी लैस लग गई है दोनों पार्ट में अब हमने अपनी टुलिप शेप को एड़ेस करना है पिल लगा कर तो हमने शलवार को इस तरह से अच्छे से फैला कर रख लेना है और जो साइट का मैंने नौजस लगाया था मैं वहीं पर ही इतना गहर रखूँगी यानि पीछे की तरफ नहीं गुमा रही हूँ तो जहां पर मेरा क्रॉच आया है बिलकुल वहीं से हमारी लैस टाच होकर आएगी यहां तक तो इसको मैं पिल लगाकर इसके साथ सिक्यूर कर लूँगी इसके बाद हमारा जो फरंट का उपन वाला पार्ट है जहां लैस लगाई है उसको भी हम पिल लगाकर सिक्यूर कर लेंगे क्योंकि वहां पर हमने सिलाई लगानी है और फ्रंट वाले घेरे में यहां पर हमारा यह डबल हो रहा है तो यहां भी हम पिल लगा लेंगे यह दोनों एक दूसरे के साथ यहां पर स्टिच होंगे इस तरह से तो यहां पर हमने सिलाई लगानी है इसके बाद जो हमारा यह फ्रंट का शेप है यहां भी मैं पिल लगा कर इसको सिक्यूर कर लूँगी तो देख सकते हैं आप इस साइड में भी मैंने पिल लगा लिया है बस अभी धर लगानी है तो हमने शलवार को अच्छे से सैट करना है हातों से और इसमें कोई सिल्वर्ट नहीं आनी चाहिए नीचे तक अब जितनी मोरी हमें ओपन रखनी है वहां पर हम पिल लगा लेंगे तो यहां से आप अपने हिसाब से मोरी की चोड़ाई जितना भी आप ओपनी रखना चाहते हैं मोरी की उतनी रख सकते हैं और मैंने यहां पर देखी पिल लगा ली है अब बीच में भी मैं थोड़ी थोड़ी दूरी पर पिल लगा लूँगी ताके जो इसकी सैटिंग है वो बिगडेना और सिलते हुए ये एक्वल ही बराबर आए तो ये मेरी मोरी वाली गोलाई है जो मैंने ओपन की है इसकी जो गोलाई है वो मैंने लगबग 6 इंच पर रखी है 6 इंच के बाद मैंने इसमें दोनों पार्ट को ओवर लैप करके पिल लगा दिया है यहां पर अब उपर भी मैं पिल लगा दूँगी तो बार बार हमने हाथों से सैट कर लेना है ताके इसमें कोई जोल सिलवट ना है अंदर की तरफ फैबरिक डबल फोर्ड ना हो इस तरह से इस टूलिप शलवार को जो बैक वाला गहरा है यानि पीछे की तरफ जो आएगा वो एक लेयर है लेकिन फ्रंट में ये डबल लेयर रहेगा तो जहां तक डबल लेयर रहेगा वहां पर मैंने पिल लगा दी है और उन दोनों लेयर को एक साथ सिल देंगे ताके वो एक लेयर बन जाए इस तरह से अब चलिए जहाँ जाँ हमने पिल लगाई हैं वहाँ पर हम इसको सिलाए लगा लेंगे और सिलाए लगाने के बाद यह देख सकते आप यह फिरंट के जो हमारी दो लेयर थी जहाँ तक ओवरलैप हुआ था वहाँ पर हमने इसिलाए लगार इसको सिक्यूर कर लिया अब फ्रेंट से जो हमारी टुलिप शेप आई थी जहां पर हमने लैस लगाई है वहाँ भी हमने इस पर सिलाई लगा दी है इस तरह से सिलाई लगाने के बाद ये देख सकते हैं ये पार्ट इतना बंद हो गया है और ये इतना मोरी का ओपन रहेगा सो गाईज उम्मीद करती हूँ यहां तक आपको एक एक चीज के लिए समझ आ गई होगी नहीं समझ आया तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना अब चलिए इसमें हम बैल्ट अटेच करते हैं तो बैल्ट अटेच करने के लिए जो इसका घेरा है वो ये वाला है तो इस की लैंट पर हम अपनी बैल्ट रेडी करेंगे और बैल्ट की जो चोड़ाई है वो यानि लास्टिक की चोड़ाई दो इंच रहेगी और बैल्ट की जो लंबाई है वो अपनी कमर के हिसाब से लेंगे जितनी भी आप नॉर्मल अपनी कमर की लंबाई लेते हैं शलवार मे का डारेक्शन आप किसी भी साइड में रख सकते हैं जितनी प्लेट्स फ्रंट में आएंगी उतनी ही बैक में आएंगी तो इस तरह से देख सकते हैं आप हमने बैल्ट को अटेच कर लिया है जितनी प्लेट्स मैंने फ्रंट में लगाई है उतनी ही बैक में लगाई है इस तर से आएंगी प्लेट का कोई भी इश्यू नहीं है आप छोटी बड़ी कैसी भी रख सकते हैं बस फ्रंट में ध्यान रखें प्लेट लैस के बराबर में जादा नाएं साइड में रखनी हैं बट बैक वाले जो प्लेट सें वो पीछे की तरफ सेंटर में डाल ली हैं अब कर लेंगे आप चाहें तो नेफा बनाने के बाद लास्टिक इंजर्ट कर सकते हैं या फिर नेफा बनाते हुए हैं टो हैं लास्टिक इंजर्ट करके बैल्ट बना सकते हैं तो लीजे इस तरह से हमने ये बैल्ट लगा ली है और बैल्ट के सेंटर में भी एक सिलाय लगा है ताकि लास्टिक हमारी नेफे में फोल्ड ना हो इस शलवार के साथ जो मैंने कुर्टी बनाई है उसका वीडियो आपको इसी वीडियो के पिन कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स और यहां एंड स्क्रिन पर मिल जाएगा सो इसको क्लिक करके आप इसकी कुर्टी की वीडियो देख सकते हैं